Question number five में हमें एक hemispherical bowl गिवन है और उस बाउल का इनर डायमीटर गिवन है। इनर डायमीटर मीन्स यहाँ से हम इनर रेडियस फाइंड कर सकते हैं और हमें इनर पार्ट में ही tin-plating करनी है। तो एक तरह से हमें इसका रेडियस गिवन है और रेडियस जिस पार्ट का गिवन है उसी पार्ट में tin-plating की कॉस्ट फाइंड करनी है at the rate of sixteen rupees per hundred centimetre square. देखो बाउल कुछ इस शेप का होता है जो hemispherical की फॉर्म होती है। अब यहाँ पे आउटर रेडियस का कोई डिस्कशन नहीं किया गया है, तो हम सिर्फ इनर रेडियस को लेके चलेंगे और इनर पार्ट को ही सोचेंगे हम। इनर रेडियस हमारा कितना होगा, इसका हाफ, ten point five by two. Inner radius मिल गया तो हम इनर Surface Area निकाल सकते हैं पूरा। ये स्टार्ट करते हैं इसमें। Radius equal to ten point five by two है सेंटीमीटर। जब इनर रेडियस मिल गया हमें तो इनर Surface Area क्या होगा, क्योंकि देखो अभी पहले क्वेश्चन में डिस्कस किया था हमने कि अगर हमें टोटल Surface Area फाइंड करना है तो इसका Surface Area ये होता है और साथ में ये होता है, आउटर या इनर ये होता है। क्योंकि ये हॉलो है और यहाँ पे कुछ भी सरफेस नहीं है इसका, तो हम सिर्फ इनर Surface Area लेंगे जो कर्व Surface Area की फॉर्म में होगा। तो surface area equal to two pi R square होगा। आर हम फाइंड कर चुके हैं पहले ही टेन पॉइंट फाइव बाई टू, तो two into twenty two by seven into ten point five by two into ten point five by two centimetre square. इस तरह हम वो Surface Area फाइंड कर सकते हैं जिसपे हमें पेंट करना है, tin-plating करनी है। यहाँ टू से टू कैंसिल हो जाएगा और इस टू से हम इस ट्वेंटी टू कैंसिल कर सकते हैं। सेवन से इसको मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो सेवन वन जा सेवन एंड सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, वन पॉइंट फाइव। अब हमारे पास क्वांटिटी आ गई eleven into one point five into ten point five centimetre square. अगर हम इन तीनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास फाइनल आंसर आएगा one seventy three point two five, one seventy three point two five centimetre square. अब ये Surface Area आया है इनर पार्ट का और इनर पार्ट पे हमें पेंटिंग करनी है, मतलब इसी एरिया में हमें पेंट करना है, tin-plating करनी है। अब रेट गिवन है यहाँ पे, देखो रेट है rupees sixteen per hundred centimetre square, means hundred centimetre square के लिए सिक्सटीन रुपीज़ है। तो हम इसको यूनिटरी मेथड यूज़ करना चाहें कर सकते हैं कि for hundred centimetre square cost equal to rupees sixteen, for one it is sixteen by hundred, और हमें क्या फाइंड करना है one seventy three point two five. So for For 173.25 centimetre square area the cost is 16 by hundred into 173.25। अब इसको हम कैलकुलेट कर लेंगे और कैलकुलेट करके क्या आएगा हमारे पास, अप्रॉक्स रुपीज़ 27.72। तो ये हमारी फाइनल कॉस्ट आ जाएगी tin-plating की।